हमारे साथ बात करने के लिए आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद संजय सिंह हैं। संजय जी, मुख्यमंत्री ने आज मंच से बहुत बड़ा ऐलान किया है, दो दिन में इस्तीफे देने की बात की है, लेकिन विपक्ष इस पे भी अब हमलावर है।
देखो, विपक्ष क्या कहता है वो महत्वपूर्ण नहीं है। केजरीवाल वो नेता है जिन्होंने कमिश्नर की नौकरी से इस्तीफा दिया, जिन्होंने उनचास दिन के मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दिया, जिन्होंने दिल्ली की जनता के लिए बिजली फ्री, पानी फ्री, शिक्षा फ्री, इलाज फ्री, माताओं बहनों के लिए बस की यात्रा फ्री, बुजुर्गों के लिए तीर्थ यात्रा फ्री, उसके बावजूद मुनाफे का बजट दिया। तो वो ईमानदार मुख्यमंत्री हैं, ईमानदारी से उन्होंने दिल्ली के लोगों की सेवा की। झूठा आरोप लगा के हमारी पार्टी को तोड़ने और सरकार को गिराने का काम BJP वाले करना चाहते थे, उसको केजरीवाल जी ने विफल किया है। और अब चुनाव के अंदर ये फैसला हो जाएगा Arvind Kejriwal जी ईमानदार हैं या गुनहगार हैं। और मैं पूरा भरोसा है मुझे दिल्ली के लोगों पे कि दिल्ली की महान जनता प्रचंड बहुमत देके, जैसे बासठ और सड़सठ सीटें उन्होंने पहले दी है, वैसे ही प्रचंड बहुमत देके केजरीवाल जी के ईमानदारी पर अपना प्रमाण पत्र जारी करेगी।
लेकिन देखा गया था जब मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी होती है उसके बाद से लगातार उनके इस्तीफे की बात कही जाती है, लेकिन जब अब जमानत मिलने के बाद मुख्यमंत्री बाहर आते हैं,
उस समय इस्तीफा दे देते तो अन्य राज्य सरकारें भी गिरा देते। लोकतंत्र की रक्षा के लिए उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया, संविधान की रक्षा के लिए उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया। अगर वो उस समय इस्तीफा दे देते तो दूसरे विपक्ष की राज्य सरकारें, चाहे वो ममता बनर्जी हो, चाहे वो सिद्धारमैया हो, चाहे वो विजयन जी की सरकार हो, स्टालिन की सरकार हो, वो सारी सरकार गिराते, वो भगवंत मान की भी सरकार गिरा देते।
मुख्यमंत्री आज इस मंच से कहें कि जनता को अब तय करना है, लेकिन देखा गया था जब गिरफ्तारी हुई थी, लोकसभा का चुनाव था, उस वक्त भी आप लोग का एक नारा आया था जेल का जवाब वोट से, तो वहाँ पे वो प्रभाव ज़्यादा नहीं देखने को मिला था। क्या कितना भरोसा है?
दिल्ली में दो, दोनों चुनावों में अलग रिजल्ट आते हैं। लोकसभा के चुनाव में पहले भी BJP जीती है, लेकिन विधानसभा का जब जब चुनाव हुआ है आम आदमी पार्टी और केजरीवाल जी प्रचंड बहुमत से जीते।
एक आखिरी सवाल कि मुख्यमंत्री अगला कौन होगा, ये सबसे बड़ा सवाल।
देखिए, वो विधायक दल की मीटिंग में तय होगा और इस बात का ऐलान आज केजरीवाल जी ने किया है। विधायक दल की बैठक होगी और उसी में मुख्यमंत्री का फैसला होगा।
जी बिल्कुल, ये हमारे साथ बात करने के आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद संजय सिंह थे। इनका साफ तौर पे कहना है कि अगला मुख्यमंत्री कौन होगा ये विधायक दल के फैसले में तय होगा और आम आदमी पार्टी को जो BJP तोड़ने की साजिश रच रही थी उसमें BJP कहीं ना कहीं नाकाम रही। कैमरामैन देवेंद्र के साथ मैं दीपक झा, दिल्ली, Bharat Samachar.